नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज एक फिर फॉलोअर के एडवाइस पे ये वीडियो दे रहा हूँ और उन्होंने जानना चाहा है कि आचार्य जी आप कह रहे हैं कि आगे चल के बीजेपी के लिए थोड़ा टफ टाइम होगा और आपने बोला कि मोदी जी के रिटायरमेंट का टाइम या उनकी विदाई का, तो उन्होंने एक सवाल किया है कि मोदी जी को धोखा कौन देगा, ख़ास तौर से Nitish Kumar या Chandrababu Naidu से। सवाल बहुत अच्छा है, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि इस सरकार को बने हुए सौ दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और बहुत कोशिश की गई कि किसी प्रकार दो सौ बहत्तर को मैजिक को फीवर को लाया जाए, क्योंकि अभी ये एक एनडीए की सरकार है जो समर्थन पे चल रही है आपस समझौता। लेकिन बीजेपी की एक प्रायोरिटी ये रहती है कि कैसे भी करके वो अपने बल पे दो सौ बहत्तर कर ले, मतलब दल बदल करा के और लोगों को तोड़ के अपनी पार्टी में लाए। तो सवाल ये है कि क्या Nitish Kumar के एमपीज बीजेपी में चले आएंगे या Chandrababu Naidu के एमपीज जो हैं वो बीजेपी में ज्वाइन करके और बीजेपी पार्टी के नंबर्स को आगे बढ़ाएं। अभी एनडीए है, लेकिन मैं बीजेपी की बात कर रहा हूँ। तो उसके लिए बिहार को फोकस करना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि बिहार में अब अगले साल चुनाव है और नीतीश बाबू की हमेशा ये रहा है हिसाब किताब कि सेंट्रल में भी उन्होंने पॉलिटिक्स करी, नेता रहे वो। एक ज़माने में मैं उनके काफ़ी मिलना जुलना होता था जब वो रेलवे मंत्री थे, और या फिर वो बिहार भी सीएम रहे, बस उनका दो ही पावर के क्लोज रहे। और मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि अक्सर मैं वीडियोस में बात करता हूँ जयप्रकाश नारायण की। जयप्रकाश नारायण ने इस देश में राजनीतिक भूचाल लाया था और किडनी खराब होने के कारण उनकी डेथ हो गई थी। लेकिन उस भूचाल से कई नेता निकले जिनसे बहुत उम्मीद थी। मेरे ख्याल से यदि जयप्रकाश नारायण होते तो हो सकता है ये स्थिति नहीं होती, अलग होती, और यदि जिंदा होते तो रोते बैठ के कि ये क्या हो गया, क्योंकि उन्हीं की आंदोलन से Nitish Kumar निकले, उन्हीं के आंदोलन से लालू प्रसाद यादव निकले, रामविलास पासवान निकले, सब बहुत से नेता हैं जो कि बिहार से निकले। और बिहार के लिए देखा जाए तो कुछ नहीं करा, व्यक्तिगत तौर पे चाहे कितना भी राइज किया हो, लेकिन बिहार जहाँ पे था उससे पीछे ही होता गया, क्योंकि कांग्रेस का आखिरी मुख्यमंत्री वहाँ पे जगन्नाथ मिश्रा थे शायद मेरे ख्याल से। बाद में बीजेपी भी मिली-जुली सरकार में रही, कभी लालू के साथ कभी नीतीश के साथ, ऐसा उनका कॉम्बिनेशन लालू के साथ था या नहीं था मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन नीतीश के साथ तो थे और हैं अभी भी। राजनीति में कभी भी कोई किसी का नहीं होता और अपने स्वार्थ और अपने कॉम्बिनेशंस को जिंदा रखने के लिए ये सब खेल किए जाते हैं और पावर को एंजॉय करते हैं। वो एक प्रोफेशन है और परिवारवाद, व्यक्तिवाद राजनीति से भरा पड़ा हुआ है, तो उसमें ज़्यादा चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। सवाल ये है कि क्या बीजेपी की सरकार को आ, कौन धोखा दे सकता है, मतलब कौन इन वक्त पे इस गवर्नमेंट पे क्राइसिस कर सकता है। तो मैंने दो कुंडलियाँ देखी। दो कुंडलियों में पहली कुंडली थी Chandrababu Naidu की, क्योंकि उनके समर्थन से ये सरकार है, और Nitish Kumar जिनके समर्थन से ये सरकार है। तो मेरी जो कैलकुलेशन निकल के आई तो उसमें आया कि Nitish Kumar, जो कि उनके नेचर में भी है कि कब वो किसका समर्थन लें और कब किसको छोड़ दें, ये एक नेचर है उनका। और ये नेचर इसलिए है कि मिथुन लग्न का उनका जन्म है और बुध जो है नौवें घर में बैठा हुआ है, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, सूर्य के साथ में गुरु के साथ में एक अच्छा राजयोग देता है। लग्न लॉर्ड नौवें घर में बैठा हुआ है और उसके साथ में सूर्य बैठा हुआ है, थर्ड हाउस का स्वामी है, जुपिटर बैठा हुआ है जो कि सेवेंथ एंड टेंथ का स्वामी है, और राहु केतु एक्सेस आ गया। ये राहु केतु एक्सेस जो होता है इसको हम ग्रहण बोलते हैं एक प्रकार से। और चंद्रमा इनकी कुंडली में नीच का है और ये चंद्रमा जो है वो केमद्रुम योग बना रहा है, मतलब चंद्रमा के आगे पीछे कोई ग्रह नहीं है, लेकिन यदि हम नवांश कुंडली में देखें तो लगभग वही स्थिति निकल के आती है, लेकिन यहाँ पे जुपिटर चंद्रमा को देख रहा है तो थोड़ा सा बच जाता है। क्या होगा? प्रशांत किशोर ने अपनी नई पार्टी बना दी और बिहार मूव कर गए। प्रशांत किशोर एक ऐसी पर्सनालिटी है जिसमें यूनाइटेड नेशन में काम किया, आईआईटी के पढ़े हुए हैं। मोदी को प्रधानमंत्री बनाने में बीजेपी, जो मोदी जी ने उनको हायर किया था, और वो हायर इसलिए किया था क्योंकि वो कास्ट कॉम्बिनेशन और लोगों की प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके, मतलब जिसको हम बोलते हैं कि डेटा एनालिसिस जो होती है वो बढ़िया होती है कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को हाईलाइट करो और पब्लिक से बात करो और उनका वोट लेकर निकल जाओ, बाकी काम ना होना ना होना बात की बात है। यही उन्होंने मोदी जी के लिए काम किया, यही काम उन्होंने ममता बनर्जी के लिए किया, यही काम उन्होंने और रीजनल पार्टीज़ के लिए किया, कांग्रेस के लिए उन्होंने काम किया पंजाब में। तो जब बहुत पार्टियों का उनको अनुभव हो गया तो उन्होंने क्या किया अपने एक और दोस्त को जो कि डिप्लोमेट है फॉरेन सर्विसेज से, उनको रिजाइन करा के फिर अपना एक पार्टी बना ली बिहार में, और अब बिहार में वो एक्टिव हो गए। जाहिर है कि वो अगले विधानसभा में सरकार बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पे फिर एक प्रॉब्लम है। बिहार की राजनीति जाति से चलती है और प्रशांत किशोर ब्राह्मण है। और अब ये आप कहेंगे कि आचार्य जी आप जाति की बात कर रहे हैं, बिल्कुल बिहार में वो चलेगा, वो उसको कोई नहीं ख़त्म कर सकता। जाति की जो परंपरा इस देश में शुरू हो चुकी है वो विनाश काल तक रहेगी, जब तक सब खत्म नहीं आता। जबकि जो हमारी वर्ण व्यवस्था है वो दुनिया में कहीं नहीं है, सिर्फ हमारे यहाँ ही है, और हम अपने ही ख्वाबों की दुनिया में रहते हैं और हमने पूरे सिस्टम को बर्बाद कर दिया है। तो ये जो प्रशांत किशोर जब ये फेमस होंगे, क्योंकि होना भी चाहिए, पढ़ा लिखा आदमी है, दिमाग है, और जब वो लोगों को नेता और पद पे बिठा सकता है तो खुद क्यों नहीं बैठे। और मैं समझता हूँ यदि खुद बैठ के पैसा तो कमा लिए, खूब कमा लिए, अब यदि खुद बैठ के यदि बिहार का विकास कर ले तो मैं समझता हूँ कि जाति की प्रथा जो होगी ना, ये ख़त्म हो जाएगी, या बिहार में ख़ासतौर से वो कुछ कर सकता है, क्योंकि यही प्रिंसिपल उसने मोदी जी को बताया था गुजरात में कि कास्ट को अभी मत रखो, बाद में कैसे यूज करना है, उसके अपोजिट वो बिहार में जाएंगे। और यहीं पे खतरा होगा Nitish Kumar को, क्योंकि Nitish Kumar बीजेपी से जुड़े हुए हैं और अभी जो मोदी जी का जो करिश्मा है वो धीरे धीरे कम हो रहा है। योगी जी वहाँ पे उतना इफेक्ट डाल नहीं पाएंगे और ना ही अमित शाह जी कुछ कर पाएंगे। तो, तो कॉम्बिनेशंस क्या निकल के आएगा कि जब जातिगत हिसाब किताब चलेंगे तब बीजेपी Nitish Kumar के लिए एक बाधा बनेगी, बाधक बनेगी, और वही स्थिति होगी कि ये अपने आप को सरवाइव करने के लिए ये बीजेपी को, को सपोर्ट देना बंद करेंगे और बाद में घूम के ये लालू के पास जाएंगे और लालू प्रसाद यादव से वापस गठबंधन करके चुनाव लड़ेंगे। क्योंकि कारण क्या है, अगला विधानसभा में लालू के लिए भी खतरा है और अगले विधानसभा चुनाव में Nitish Kumar के लिए भी खतरा है। तो ये जो पूरा जो ओबीसी है, ये ओबीसी फिर एक होंगे। ये हमारे देश की, मैं क्या बोलूँ, मैं कई बार बोल चुका हूँ कि जब चुनाव आता है तो कास्ट के हिसाब से बनता है, यहाँ मुस्लिम, वहाँ दलित, वहाँ आदिवासी, इसको इससे लड़ाओ, इसको इससे मिलाओ और खुद जीत के बैठ जाओ।
लेकिन फील्ड में कोई काम नहीं होता। तो ये कॉम्बिनेशन चलेगा तो Nitish Kumar की अपनी मजबूरी होगी कि वो बीजेपी से अलग हों, क्योंकि लालू जी वही बोलेंगे कि तुम बीजेपी से पहले अलग हो जाओ। तो यदि वो अलग हो गए तब फिर चुनाव पे ये जाएंगे और मैं समझता हूँ कि यहीं पे खतरे की घंटी बजेगी। और ये मेरे हिसाब से ये जो पैरामीटर शुरू होता है कि नीतीश बाबू कब धोखा दे सकते हैं इस पार्टी को, नवंबर 2024 के बाद, क्योंकि अब चुनाव में टाइम नहीं है और तब तक प्रशांत किशोर पिछले अगले सात आठ महीने में कोशिश करेंगे कि वो गांव-गांव होके विकास की बात करें, डेवलपमेंट की बात करें, और करना भी चाहिए। एक पढ़ा लिखा आईआईटी का बच्चा है और यदि वो अच्छा करता है तो उसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि बिहार जो पहले था 85 के पहले तक मैक्सिमम आईएएस वहाँ से आते थे, मैक्सिमम डिप्लोमेट्स आते थे, अच्छे नेता आते थे, वो ख़त्म हो गए हैं। आज की डेट में बिहार का ग्राफ देखें तो बिहार के बच्चे आ रहे हैं, लेकिन ये वो बच्चे हैं जिनका बिहार से कोई संबंध नहीं है। मोदी जी की सरकार में जितने भी मंत्री बिहार के आए या हैं, उन्होंने देखा जाए तो वो दिल्ली की राजनीति में तो एक्टिव रहे, लेकिन बिहार की राजनीति में उतना नहीं कर पाए। मोदी जी के कारण वो चुनाव जीते, क्योंकि उनका एक प्रभाव था 2014 में, 19 में, 24 में, जितना भी था उतना वो जिता के ले आए। लेकिन मैं समझूंगा कि अब परिवर्तन का दौर आएगा और प्रशांत किशोर पहुंच ही गए हैं। तो मेरा सवाल ये है, मेरा उत्तर ये है कि नीतीश बाबू जो है ना बीजेपी को अब छोड़ेंगे और यहीं पे मोदी जी के लिए प्रॉब्लम शुरू होगी। तो क्वेश्चन का आंसर ये है Nitish Kumar. नमस्कार।